नमस्कार, StudyIQ PCS में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम Divyansh Shukla है और हमेशा की तरह आज भी मैं आप सभी के सामने प्रस्तुत हूं environment ecology से संबंधित क्लास को लेकर के। तो डेली मॉर्निंग में 10 टू 11 के बीच में हमारी environment ecology से संबंधित इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लेकर के क्लासेस आती हैं। आप सभी प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर सकते हैं। हमारा जो आज का टॉपिक है वो है Ecological Succession का। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है Ecological Succession का, और जिसको बोलते हैं पारिस्थितिकीय उत्तराधिकार। ठीक है, तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यूपीएससी में स्पेशली इस पे कई सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो बेसिकली इस वीडियो में हम उन क्वेश्चंस को भी देखेंगे जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं इस टॉपिक से रिलेटेड, और हम ये भी देखेंगे कि Ecological Succession क्या होता है, इसकी क्या-क्या स्टेजेस होती हैं, कौन-कौन से टाइप के Ecological Succession होते हैं, इन सबको इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। सो, बिना टाइम वेस्ट किए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं Ecological Succession होता क्या है। तो देखिए, Ecological Succession का मतलब है पारिस्थितिकीय उत्तराधिकार, जिसको हिंदी में बोलते हैं। मतलब एक कम्युनिटी के बाद दूसरी कम्युनिटी, दूसरी कम्युनिटी के बाद तीसरी कम्युनिटी, तीसरी के बाद चौथी कम्युनिटी, इसको बोलते हैं सक्सेशन। जैसे हम लोगों की पीढ़ियों में, इंसानों में भी सक्सेशन होता है कि आ, हमारे लोगों के दादाजी हैं, उनके फिर हमारे लोगों के पिताजी, फिर हम लोग, फिर हमारे आगे आने वाली पीढ़ियां। तो ये होता है सक्सेशन। यही सेम सक्सेशन ecology में भी होता है। और ecology में सक्सेशन जो होता है बेसिकली वो इस तरह से होता है कि पुरानी स्पीसीज जो हैं उनको रिटायर करके या उनकी जगह पर सक्सीड करके कुछ नई स्पीसीज उस जगह को एक्वायर करती हैं। तो Ecological Succession का मतलब the process by which communities of plant and animal species in an area are replaced or changed into another over a period of time is known as ecological succession. यानी एक निश्चित समय में <clears throat> अगर किसी पर्टिकुलर एरिया में, यहां पर दो तीन चीजें आपको ध्यान में रखनी है। एक तो निश्चित समय, टाइम की बात कर रहा है, एक तो टाइम होना चाहिए एक निश्चित समय में, दूसरा एक निश्चित एरिया में, पर्टिकुलर एरिया में अगर एक स्पीसीज को दूसरी स्पीसीज के द्वारा आप कह सकते हैं कि रिप्लेस कर दिया जाता है, वो उसका स्थान आकर के ग्रहण कर लेती है, तो इसको बोलते हैं Ecological Succession. अब Ecological Succession होता क्यों है? तो देखिए, Ecological Succession इसलिए होता है क्योंकि प्रकृति का जो प्रकृति में वही सर्वाइव कर सकता है जो उस तरह की परिस्थितियों के लिए फिट हो, जिसको बोलते हैं सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। तो वही सर्वाइव करेगा जो फिट होगा उन परिस्थितियों में, और जो फिट नहीं होगा वो अपने मन से हट जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें, सपोज करिए किसी रीजन में जो बारिश हो रही है वो 50 सेंटीमीटर से कम हो रही है, 50 सेंटीमीटर से कम बारिश हो रही है, मतलब प्रेसिपिटेशन वहां पर 50 सेंटीमीटर से कम है। अब 50 सेंटीमीटर प्रेसिपिटेशन का मतलब है ये इतनी बारिश तो नहीं है कि किसी बहुत बड़े जंगल को सपोर्ट कर पाएगी, कोई फॉरेस्ट यहां डेवलप हो पाए। क्यों? क्योंकि ये बिलो नॉर्मल रेनफॉल है, it can not support the development of a forest. ये किसी फॉरेस्ट को डेवलपमेंट को सपोर्ट नहीं कर सकती, क्योंकि फॉरेस्ट के डेवलपमेंट के लिए कम से कम 75 सेंटीमीटर बारिश तो होनी ही चाहिए। लेकिन ये इतनी कम भी नहीं है कि वो एरिया पूरी तरह से डेजर्ट बन जाए, पूरी तरह से रेगिस्तान बन जाए। तो इसका मतलब है ना यहां बड़े पेड़ होंगे, ना यहां कंप्लीटली डेजर्ट एरिया होगा, तो उसके बीच का एरिया यहां पर प्रेसिपिटेशन डिसाइड करेगी। मतलब यहां पर बेसिकली घास उगेगी, श्रब्स होंगे, झाड़ियां होंगी, घास होगी, बट और पेड़ होंगे, थोड़े थोड़े छोटे छोटे पेड़ होंगे जो इक्का दुक्का कहीं कहीं पर रैंडमली स्थित होंगे, लेकिन बहुत बड़े आपको फॉरेस्ट नहीं मिलेंगे, कंटिन्यूअस जोन फॉरेस्ट का नहीं मिलेगा यहां पर, और ना ही पूरा डेजर्ट एरिया मिलेगा। ठीक, अब सपोज करो नेक्स्ट कंडीशन क्या है कि किन्हीं कारणों से यहां पर प्रेसिपिटेशन बढ़ गया। प्रेसिपिटेशन बढ़ने का मतलब अभी यहां पर 50 सेंटीमीटर बारिश हो रही थी, अब यहां प्रेसिपिटेशन बढ़ करके सपोज करो 80 सेंटीमीटर हो गया। तो अभी जब 50 सेंटीमीटर बारिश हो रही थी तो यहां पर ग्रासेस थी, घास थी, लेकिन अब 80 सेंटीमीटर रेनफॉल होने लगी है और लंबे समय से इतनी रेनफॉल, एवरेज एनुअल रेनफॉल हो रही है, तो मतलब अब यहां पर पेड़ सरवाइव करने लगेंगे। तो अब धीरे-धीरे इस घास की जगह रिप्लेस होकर के ये पेड़ आने लगेंगे, ये पेड़ उनका स्थान लेने लगेंगे। तो मतलब आप देख रहे हैं ना, इसी प्रोसेस को बेसिकली सिंप्लीफाई मैंने बत-, करके बता दिया है। यही है Ecological Succession कि जैसे ही समय के साथ परिस्थितियां बदली तो वो चीजें अपने आप गायब हो जाएंगी और नई चीजें वहां पर आ जाएंगी जो उस परिस्थिति के हिसाब से सूटेबल होगी। यही हाल टेम्परेचर के साथ भी होता है, यही प्रेशर के साथ भी होता है, यही ह्यूमिडिटी यानी आर्द्रता के साथ, नमी के साथ भी होता है। जब ये कंडीशन बदलती है तो नई कम्युनिटीज वहां पर डेवलप होना स्टार्ट हो जाती हैं, पुरानी कम्युनिटीज वहां से खत्म हो जाती हैं। इसको बोलते हैं Ecological Succession. इसका सिंपल सा मतलब है कि एक डेफिनेट पीरियड ऑफ टाइम पे एक निश्चित एरिया में किसी एक कम्युनिटी को दूसरे कम्युनिटी से रिप्लेस कर जाना, इसका जो सीक्वेंस होता है इसको बोलते हैं Ecological Succession. अब देखते हैं Ecological Succession कितने टाइप का होता है। तो देखिए, पहले देखते हैं स्टेजेस क्या होती है Ecological Succession की। तो देखो, Ecological Succession की तीन स्टेजेस। पहली पायनियर कम्युनिटी, दूसरा इंटरमीडिएरी कम्युनिटी, तीसरा क्लाइमैक्स कम्युनिटी। अब इसको समझने के लिए हमको एक चीज देखनी पड़ेगी।
सबसे पहले इसको समझने के लिए चलिए बात करते हैं। सपोज करो एक नया सरफेस कोई ऐसा है, यहां पर कोई वोल्केनिक इरप्शन हुआ था, कोई वोल्केनो फूटा था और वोल्केनिक इरप्शन से लावा यहां पर फैल गया। अब ये लावा फैलने के बाद जब धीरे-धीरे लावा कूल हुआ, ठंडा हुआ, ठंडा होने के बाद इसमें सॉलिडिफिकेशन हुआ। सॉलिडिफिकेशन का मतलब अब ये ठोस हो चुका है। बट ये जो लैंड बनी ना, ये जो सरफेस बन रहा है, इस सरफेस पर अभी सिर्फ क्या है, अभी सिर्फ रॉक्स हैं। कौन सी रॉक्स हैं? जो इग्नियस एक्टिविटी की वजह से बनी है, जिनको बोलते हैं इग्नियस रॉक्स। तो अभी बेसिकली यहां इग्नियस रॉक्स हैं। अभी इसके ऊपर कोई भी बायोलॉजिकल कम्युनिटी ने अपना स्पेस नहीं एक्वायर किया है, कोई घास, कोई पेड़ पौधा ये अभी नहीं मिलेगा। यानी ये बिल्कुल बैरन लैंड है, बिल्कुल न्यूड रॉक है, इसमें कोई भी अभी तक एक्टिविटी नहीं हुई है। अब सबसे पहले इस रॉक में जब अब रॉक बन गई, ज्वालामुखी शांत हो गया, रॉक बन गई है, अब यहां मॉइस्चर मिल गया, टेम्परेचर है, सनलाइट है, सारी चीजें हैं। तो सबसे पहले यहां इस रॉक को एक्वायर करने के लिए आ जाएंगे कुछ मॉसेस, लाइकेंस, फंगस, माइक्रोब्स वगैरह। ये इस रॉक, रॉक को ऑक्यूपाई करेंगे सबसे पहले। इसके बाद यही जब लाइकेन वगैरह सड़ेंगे, गलेंगे, मरेंगे, तो ये न्यूट्रिएंट छोड़ के जाएंगे अपने पीछे, मिनरल्स छोड़ के जाएंगे, ठीक है। और यही न्यूट्रिएंट मिनरल्स लेकर के अब यहां धीरे-धीरे ग्रासेस उगना स्टार्ट करेंगी। फिर ये ग्रासेस जो हैं ये वापस से, वापस से ये भी डिकंपोज होंगी, ये भी सड़ेंगी, गलेंगी और ये मिट्टी बनाएंगी। धीरे-धीरे करके ह्यूमस का फॉर्मेशन होगा और यहां पर अब इस ग्रास, ग्रासेस से बदल करके श्रब्स आएंगी, कुछ बड़ी घास से बड़ी कुछ झाड़ियां आ जाएंगी। अब झाड़ियां आ गई यहां पर बड़ी-बड़ी, ये झाड़ियां धीरे-धीरे करके पेड़ में कन्वर्ट होती जाएंगी। यही होता है Ecological Succession कि मतलब एक बिल्कुल न्यूड रॉक थी, उस पर पहले कुछ माइक्रोब्स आए, कुछ बैक्टीरिया आया, फंगस आया, लाइकेन आया, एल्गी आया, कुछ भी आया इस तरह से। उसके बाद फिर वहां पर घास आई, घास के बाद वहां श्रब्स आई, झाड़ियां आई, और उनके बाद वहां पर छोटे पेड़ आए, छोटे पेड़ की जगह बड़े पेड़ आ गए, ठीक। तो यही होती है स्टेजेस इकोलॉजिकल। तो पहली वो कम्यू-, वो स्पीसीज जिसने सबसे पहले इस एरिया को ऑक्यूपाई किया, जिसने सबसे पहले इस एरिया को ऑक्यूपाई किया, उसको बोलते हैं पायनियर कम्युनिटी। तो मतलब देखिए इस फिगर में आपको समझ में आ रहा होगा कि पहले एक बेयर रॉक है, ये बेयर रॉक, रॉक की चट्टान है। अब ये चट्टान पे सबसे पहले देखिए आप हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स के बाद धीरे-धीरे लाइकन्स ने ग्रोथ करना स्टार्ट किया। ये देखिए हरे हरे पैचेस आपको दिख रहे होंगे, ये लाइकन्स हैं, धीरे-धीरे इन्होंने ग्रो करना स्टार्ट किया। लाइकन से फिर small annual plants and lichens. अब छोटे-छोटे एनुअल प्लांट्स, एनुअल प्लांट का मतलब किसी सीजन में उगने वाले प्लांट हैं, अभी परमानेंट ऐसे पेरेनियल नहीं है कि थ्रू आउट ईयर ये पूरा उगे रहते हैं, जैसे घास वगैरह जब इनको मॉइस्चर मिलता है तो उगती हैं, उसके बाद फिर सूख जाती हैं, सूखने के बाद फिर जब अगले साल मॉइस्चर मिलेगा, मॉइस्चर सीजन आएगा, वेट सीजन आएगा तो वहां पर फिर से निकलेंगी और फिर से सूख जाएंगी। तो ये एनुअल प्लांट्स हैं जो बहुत ज्यादा ज्यादा एक साल तक चलेंगे। उसके बाद फिर ग्रासेस और पेरेनियल प्लांट्स आ गए कि मतलब अब घासें भी है प्लस कुछ ऐसी श्रब्स हैं, झाड़ियां हैं जो लंबे समय तक दो साल, चार साल, छह साल, आठ साल तक सर्वाइव वहां पर कर रही हैं। इसके बाद अगली कंडीशन आ गई, शेड इंटॉलरेंट ट्रीज आ गए, जिसमें ये इस तरह के कुछ आपको स्मॉल ट्रीज दिख जाएंगे। इसके बाद फिर अगली कंडीशन है कि फुल ग्रोन ट्रीज आ गए। तो यहां पर बेसिकली पायनियर कम्युनिटी का मतलब वो कम्युनिटी जो सबसे पहले इस रॉक में आकर के बसना स्टार्ट की, जैसे लाइकेन हो गया, जैसे ये छोटे छोटे जो ग्रासेस थी, जो एनुअल प्लांट्स थे, ये हो गए। तो इनको बोलते हैं पायनियर स्पीसीज। कौन सी स्पीसीज? पायनियर स्पीसीज, जो सबसे पहले उस बैरन रॉक को ऑक्यूपाई करती हैं, जो वहां से जीवन स्टार्ट करती हैं, शुरू करती हैं, यानी पहले ये आए, इसीलिए इनको बोलते हैं पायनियर हैं ये, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो स्टेज है वो इंटरमीडिएट स्टेज। इंटरमीडिएट का मतलब अब पायनियर कम्युनिटीज जो सड़ी गली डिकम्पोज हुई और इन्होंने अपने पीछे एक बेड तैयार कर दिया, एक पूरा स्टेज तैयार कर दिया कि भाई अब ये कम्युनिटीज इसमें डेवलप कर सकती हैं, तो स्टेज इन्होंने तैयार किया। तो अब जब बीच की जो श्रृंखलाएं आई वो होती हैं इंटरमीडिएट स्पीसीज, उनको बोलते हैं हम। और लास्ट में आती है क्लाइमैक्स स्पीसीज। क्लाइमैक्स स्पीसीज का मतलब अब ये मैक्सिमम डेवलपमेंट इस रीजन का हो चुका है, मतलब अब इसके आगे कोई स्पीसीज नहीं आ सकती। अब ये स्पीसीज जब मरेंगे तो वापस से यहीं से साइकिल स्टार्ट होगी। तो ऐसी जो अंतिम कड़ी होती है कि भाई अब फुली ग्रोन ट्री हो गया, अब सबसे बड़ा पेड़ बन गए हैं, सबसे बड़े बड़े पेड़ वहां पर उगने लगे हैं, अब इससे ज्यादा वहां क्या होगा, ये मैक्सिमम लिमिट है इसकी, तो उसको बोलते हैं क्लाइमैक्स स्पीसीज। क्लाइमैक्स का मतलब बिल्कुल अंत में, एकदम एंड में जाकर के, जैसे मूवी होती है ना उसमें क्लाइमैक्स जो होता है, क्लाइमैक्स का मतलब जो एंड सीन होता है, जो एंड में स्टोरी आ गई कि भाई कुछ बिल्कुल एकदम से ऐसा कुछ दिखा दिया कि पूरी स्टोरी ही बदल गई वहां से, वो होती है क्लाइमैक्स स्पीसीज। तो क्लाइमैक्स, क्लाइमैक्स का मतलब ये एंड स्पीसीज है, इसके आगे अब, इसके आगे अब वापस से यही पायनियर स्पीसीज से प्रोसेस स्टार्ट होगा। ये फुल्ली डेवलप्ड हो गया, फुल्ली ग्रोन हो गया। अब ये जो स्टेजेस है ना, एक स्टेज, दूसरी स्टेज, तीसरी स्टेज, चौथी स्टेज, पांचवी स्टेज, इस तरह से ये हर एक स्टेज को बोला जाता है ecology की लैंग्वेज में sere, sere, S E R E. तो हर एक स्टेज को बोला जाता है, स्टेज का मतलब यहां पर हो जाता है सेयर या सेरे बोलते हैं इसको, सेरे या शेयर, ठीक। तो स्टेजेस कितनी देख ली हमने, पायनियर कम्युनिटी, फिर इंटरमीडिएट कम्युनिटी आई और फिर क्लाइमैक्स कम्युनिटी आ गई। अब देखते हैं नेक्स्ट चीज हमारी जो है हमको देखनी है वो है कि सक्सेशन जो है, Ecological Succession कितने टाइप का होता है, कितने प्रकार का होता है। तो देखो टाइप्स ऑफ सक्सेशन में दो प्रकार के सक्सेशन होते हैं, एक होता है प्राइमरी सक्सेशन और एक होता है सेकेंडरी सक्सेशन। देखो प्राइमरी सक्सेशन का मतलब इसको समझ लेते हैं पहले, प्राइमरी सक्सेशन क्या होता है। देखिए प्राइमरी सक्सेशन का मतलब है प्राइमरी सक्सेशन का मतलब जब ये बेयर रॉक थी, मात्र चट्टान थी, इस पे कुछ नहीं था, ये न्यूड रॉक थी जब, तब इस पर अगर बिल्कुल नए प्लेटफॉर्म पर कोई स्पीसीज डेवलप होना स्टार्ट होती है या कोई कम्युनिटी डेवलप होना स्टार्ट होती है, उसको बोलते हैं प्राइमरी सक्सेशन। प्राइमरी का सक्सेशन का मतलब प्राथमिक उत्तराधिकार। प्राथमिक उत्तराधिकार का मतलब सिंपल सा ये है कि इसने सबसे पहले आकर के, जब इसके लिए स्टेज भी नहीं बनी थी, तो इसी ने स्टेज बनाना स्टार्ट किया, इसी ने प्लेटफॉर्म बनाना स्टार्ट किया। तो ये होती है प्राइमरी स्पीसीज, प्राइमरी सक्सेशन। जैसे हमने बताया कि कोई बेयर रॉक है, उस पर सबसे पहले मॉस, लाइकेन वगैरह ये ग्रो करेंगे, और जो मॉस लाइकेन होते हैं ये बेसिकली स्टार्ट कर रहे हैं किसी भी कम्युनिटी के डेवलपमेंट को, चाहे वो ग्रासलैंड कम्युनिटी हो चाहे फॉरेस्ट कम्युनिटी हो, उस कम्युनिटी के डेवलपमेंट की शुरुआत ये कर रहे हैं। तो ऐसे सक्सेशन को बोलते हैं प्राइमरी सक्सेशन। तो सपोज करो प्राइमरी सक्सेशन कब होता है, तो जैसे प्राइमरी सक्सेशन बिल्कुल शुरुआत से होता है। जैसे हम अगर बात करें हिस्ट्री में पहले चलते, जियोलॉजिकल पास्ट में अगर हम चलें, तो सपोज करो पेनिनसुलर प्लेट्यू वाला जो रीजन हमारा रहा होगा, जो प्रायद्वीपीय पठार भारत का है, वहां पर डेक्कन लावा प्लेट्यू बना। तो डेक्कन लावा प्लेट्यू में बेसिकली क्रैक्स के थ्रू, फिशर के थ्रू लावा धीरे धीरे बाहर आया और वो हजारों किलोमीटर के, स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में धीरे धीरे करके फैला। फैलने के बाद जब वो रॉक बनी, तो अब वहां पर जब पहली बार कोई लाइकेन आया होगा, कोई मॉस आया होगा, कोई एल्गी डेवलप हुई होगी या कुछ भी ऐसा हुआ होगा, तो वो हुआ प्राइमरी सक्सेशन। का मतलब बिल्कुल नए सिरे से अब वहां पर जीवन स्टार्ट हुआ है, climax community, sorry primary community आई है, प्राथमिक कोई कम्युनिटी आई है। तो ये होता है प्राइमरी सक्सेशन। अब सपोज करो प्राइमरी सक्सेशन हो गया, इनमें तीन स्टेज हमने देख ली है ना, जिसमें स्टेज में हमने जो पायनियर स्टेज देखी, पायनियर कम्युनिटी, इंटरमीडिएट कम्युनिटी और इसके बाद हमने क्लाइमैक्स कम्युनिटी देख ली। अब सपोज करो फुल्ली ग्रोन जंगल आपके स्टार्ट पूरे डेवलप हो गए हैं उस रीजन में, ठीक है, प्राइमरी सक्सेशन के बाद क्लाइमेक्स स्टेज पर पहुंच चुका है वो जंगल, मतलब फुली ग्रोन ट्रीज वहां पर अब डेवलप हो गए हैं। अब वापस से वहां पर क्या हो कि वापस से जंगल में आग लग जाए और पूरे के पूरे जंगल खत्म हो जाए। तो सपोज करो क्लाइमेक्स कम्युनिटी तक पहुंचने के बाद, क्लाइमैक्स कम्युनिटी तक पहुंचने के बाद जो जंगल, जो फॉरेस्ट डेवलप हुए हैं, अब उन फॉरेस्ट में फॉरेस्ट फायर हो गई, आग लग गई, तो पूरे जंगल क्या हो गए, जल के राख हो गए, खत्म हो गए, ठीक। अब जब जल के राख हो गए तो अब उस जगह पर अगर वापस से स्पीसीज का डेवलपमेंट स्टार्ट होता है या जंगलों का डेवलपमेंट स्टार्ट होता है, तो इसको बोलते हैं सेकेंडरी सक्सेशन। क्या बोलते हैं? Secondary succession.
अब इनमें दोनों में अंतर क्या है प्राइमरी सेकेंडरी में? प्राइमरी का मतलब बिल्कुल नए सिरे से, जब वहाँ कोई प्लेटफॉर्म भी नहीं तैयार था तब किसी कम्युनिटी ने आकर के वहाँ उस रीजन को डेवलप किया, यह होता है प्राइमरी सक्सेशन। यहाँ पर तो भाई प्लेटफॉर्म तैयार था ना, जंगल में आग लग गई तो न्यूट्रिएंट्स वगैरह तो तैयार थे ना। इवन आग लगने के बाद जब जमीन ठंडी हुई तो उसमें भी ये जो कम्युनिटीज थी, जो बायोमास था, ये जल करके राख बन गया, तो उसने भी न्यूट्रिएंट्स दिए, उसने भी कार्बन दिया, नाइट्रोजन दिया, सल्फर दिया और भी तरह की चीजें दी। प्लस ये जो बेड था ना, ये ऑलरेडी तैयार था, पहले से ही प्रिपेयर था। यहां मिट्टी थी, यहां पर मॉइस्चर था, है ना, मॉइस्चर नहीं भी रहा होगा, मान लो आग की वजह से चला भी गया तो वापस से आ गया। तो यहां पर प्री प्रिपेयर्ड कंडीशंस थी, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल शुरू से अब यहां लाइकेन और मॉसेज आएँगी, यहां सीधे अब फिर से जंगल निकलने लगेंगे, ठीक। तो ये हो गया सेकेंडरी सक्सेशन। जबकि प्राइमरी सक्सेशन में क्या था कि वहाँ बिल्कुल शुरुआत से काम किया जाता था। तो इसका मतलब है प्राइमरी सक्सेशन में ज्यादा समय लगेगा, ज्यादा टाइम लगेगा, लंबा प्रोसेस होगा, बट प्राइमरी सक्सेशन के कंपैरिजन में सेकेंडरी सक्सेशन जो होगा वो उससे ज्यादा तेजी से होगा, because इसमें प्लेटफॉर्म पहले से ही बना बनाया तैयार रहता है, न्यूट्रिएंट्स वगैरह की कमी नहीं होती, एक प्लेटफॉर्म, एक स्टेज तैयार रहता है, उस पर सिर्फ कम्युनिटी को ग्रो करना होता है। तो ये हो गया प्राइमरी और सेकेंडरी सक्सेशन में डिफरेंस। जैसे यहाँ पे हमने देखा बेयर रॉक है, इसके बाद मॉसेस और लाइकेन आ गए, इसके बाद मॉसेस और लाइकेन आ गए, इसके बाद फिर प्लांट स्पीसीज आ गई, ग्रासेस आ गई, फिर बुशेस आई, झाड़ियाँ आ गई, फिर और बड़ी श्रब्स वगैरह आ गई और फिर फॉरेस्ट डेवलप हो गए। ये एक सीक्वेंस आपको दिख रहा होगा, this is ecological succession. इस टॉपिक से कई सारे क्वेश्चन यूपीएससी पूछ चुकी है, अभी हम देखेंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन आए हुए हैं। तो प्राइमरी सक्सेशन जैसा हमने आपको समझा दिया, क्या लिखा हुआ है इसकी डेफिनेशन। प्राइमरी सक्सेशन का मतलब है takes place over an area where no community has existed previously. ऐसे एरिया से स्टार्ट होता है जहाँ पर पहले कोई कम्युनिटी एग्जिस्ट नहीं करती थी, तो ये होता है प्राइमरी सक्सेशन। और इसको स्टार्ट कौन करता है? तो माइक्रोब्स, लाइकेंस, मॉसेस, ये सब प्राइमरी सक्सेशन को स्टार्ट करते हैं, ठीक। तो ये हो गया प्राइमरी सक्सेशन। अब बात करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सेकेंडरी सक्सेशन की। सेकेंडरी सक्सेशन ये भी हमने आपको बता दिया है, देख लेते हैं इसकी definition. Secondary succession is the sequential development of biotic communities after the complete और partial destruction of the existing community. मतलब जो पहले से कोई कम्युनिटी अगर वहाँ पर एग्जिस्ट कर रही थी और उसका पार्शियल या कंप्लीट डिस्ट्रक्शन हो जाता है, उसके बाद जो वापस से वो कम्युनिटी या नई कम्युनिटी डेवलप होती है, ये सेकेंडरी सक्सेशन होता है। जैसा कि हमने आपको बताया एग्जाम्पल में, यहाँ आपने देखा भी कि जैसे जंगल थे, यहाँ आग लग गई तो ये जो बायोमास टिम्बर वगैरह था ये जल गया। अब ये जलने के बाद वापस से एक बेयर प्लेटफॉर्म बन गया, प्लेटफॉर्म, लेकिन अभी इस प्लेटफॉर्म में ये पहले से प्रिपेयर्ड प्लेटफॉर्म है, यहाँ सॉइल है, यहाँ न्यूट्रिएंट्स हैं, यहाँ मॉइस्चर भी मिल गया, तो वापस से ये छोटी छोटी घास पहले उगेगी, फिर वो घास बड़ी हो जाएगी और धीरे धीरे करके इंटरमीडिएट और क्लाइमेक्स स्पीसीज जो है वो डेवलप हो जाएंगी। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि सेकेंडरी स्टेज में समय कम लगेगा, बहुत कम लगेगा प्राइमरी कम्युनिटी के, प्राइमरी सक्सेशन के कंपैरिजन में। कंपैरेटिवली सेकेंडरी सक्सेशन जो होगा वो काफी तेज गति से होगा, फास्टर पेस से होगा। अब बात करते हैं ऑटोजेनिक और एलोजेनिक सक्सेशन क्या होता है, इसको देख लेते हैं भाई। ऑटोजेनिक और एलोजेनिक सक्सेशन। ऑटोजेनिक सक्सेशन का मतलब when living inhabitants of that community itself bring about succession, the process is called autogenic. Autogenic का मतलब जो, जो पेड़ पौधे या जो घास या जो भी कम्युनिटी वहां पर पहले से रह रही थी, अगर अपने मन से ही वो वा, अब वही कम्युनिटी खुद ही आपका सक्सेशन कर देती है, तो इसको बोलते हैं ऑटोजेनिक सक्सेशन। का मतलब स्वयं से होने वाला सक्सेशन, इसमें किसी बाहरी एजेंट की जरूरत नहीं पड़ी, मतलब उस कम्युनिटी ने ही खुद को डेवलप कर लिया बड़ी स्पीसीज में। जैसे कि कोई श्रब है वो धीरे धीरे करके बड़े हो जाए और झाड़ियां बन जाए, झाड़ी बन के पेड़ बन जाए, इस तरह से। तो ऑटोजेनिक सक्सेशन का मतलब जो कम्युनिटीज वहां पे थी उन्होंने ही आगे डेवलप कर लिया, सक्सेशन स्टार्ट कर दिया। और एलोजेनिक का मतलब जब कोई बाहर से चेंज लाया जाता है, आउटसाइड फोर्सेस की वजह से चेंज लाया जाता है, तो वो एलोजेनिक सक्सेशन हो जाता है। जैसे किसी जगह पर मान लो घास के मैदान थे बड़े बड़े, वहां बारिश ठीक ठाक हो रही, बस घास के मैदान है। अब बाहर से कोई प्लांट्स को वहां पर इंट्रोड्यूस कर दिया गया, मान लो ह्यूमंस ने कर दिया, जैसे चीन, चीन ने किया है, चाइना ने बहुत सारे ग्रासलैंड्स को फॉरेस्ट लैंड में कन्वर्ट कर दिया, वहां पर प्लांटेशन कर दिया खूब सारा, बड़े बड़े पेड़ लगा दिए, उनको पानी देने लगे और वो वापस से डेवलप हो गए, डेवलप होकर के वो फॉरेस्ट लैंड में कन्वर्ट हो गया। तो या फिर ह्यूमन का तो चलो छोड़ दो, या फिर कोई बाहर से ऐसी स्पीसीज आ गई, जैसे उस जगह पर बहुत बड़े सारे चिड़िया के झुंड आ गए। अब वो जो चिड़िया है वो बेसिकली किसी दूसरी जगह से फल वगैरह खा करके आ रही हैं और यहाँ कीड़े मकोड़ों की तलाश में घास के मैदानों में आती हैं। अब वो जो फल खा करके आई हैं उनके सीड्स जब वो पी करेंगी, जब वो एक्सक्रीशन करेंगी तो वो सीड्स निकलेंगे। एक्सक्रीशन में जो सीड्स निकलेंगे तो वो लैंड में जाएंगे, वो सीड्स जर्मिनेट होकर के पेड़ वहां पर ग्रो करने लगे। तो इस तरह से Ecological Succession जब बाहर से किसी एजेंट के द्वारा, किसी फोर्स के द्वारा लाया जाता है तो उसको बोलते हैं एलोजेनिक सक्सेशन, और जब वही के एजेंट उस सक्सेशन को करते हैं तो बोलते हैं ऑटोजेनिक सक्सेशन। तो ये होता है एलोजेनिक और ऑटोजेनिक सक्सेशन में डिफरेंस। अब देखिए, हमने आपको बताया था कि प्रश्न यूपीएससी ने पूछे हैं इस टॉपिक से कई सारे, तो चलिए उन क्वेश्चंस को थोड़ा सा देख लेते हैं। जैसे एक क्वेश्चन है लाइकेंस, क्वेश्चन है lichens which are capable of initiating ecological succession even on a bare rock are actually a symbiotic association of. प्रश्न ये कह रहा है कि लाइकेंस जिनके अंदर एक क्षमता होती है कि वो किसी बेयर रॉक में, किसी खाली चट्टान में भी सक्सेशन स्टार्ट कर सकते हैं, तो वो उनका एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन इनमें से किसके साथ होता है, किसके बीच की कड़ी, या आप कह सकते हैं कि इसके बीच में सहसंबंध बनाते हैं वो। तो ऑप्शन क्या दिया है, algae and bacteria, algae and fungi, bacteria and fungi and fungi and mosses. हमने आपको अभी बताया जो एक्चुअली लाइकेंस जो होते हैं बेसिकली ये एल्गी और फंजाई के साथ आप कह सकते हैं कि सिम्बायोटिक एसोसिएशन दिखाते हैं, because ये एक तरह से प्लांट की स्पीसीज है, एक तरह से प्लांट ही कह सकते हैं आप इनको, ठीक है। तो ये एल्गी और फंजाई के साथ में आप कह सकते हैं सिम्बायोटिक एसोसिएशन दिखाते हैं। ये यूपीएससी में 2014 में क्वेश्चन पूछा गया था, 2014 यूपीएससी का क्वेश्चन है। इसके बाद चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं। एक क्वेश्चन और 2021 में रिसेंट भी पूछा गया, तीन साल पहले। तो in nature which of the following is are likely to be found surviving on a surface without soil. इनमें से कौन से ऐसे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन से ऐसे चीजें हैं जो कि किसी भी सर्फ, किसी सरफेस पे बिना मिट्टी के भी सर्वाइव कर सकती हैं। ये Ecological Succession का ही क्वेश्चन था एक्चुअली। हमने अभी आपको बताया कि लाइकेन और मॉस, ये कई बार मैं बता चुका हूं, ये किसी भी बेयर रॉक में बिना मिट्टी के भी स्टार्ट कर देते हैं सक्सेशन को। तो टू एंड थ्री ऑप्शन सही है। इसमें देखेंगे आप, ये देखिए two and three C number, इतना सिंपल सा क्वेश्चन था ये 2021 में पूछा गया, ठीक। तो ये Ecological Succession से क्वेश्चंस इस तरह से पूछे जा चुके हैं। इसके बाद, इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। In the grasslands trees do not replace the grasses as a part of an ecological succession because of. इसमें स्टेटमेंट कह रहा है कि किसी भी ग्रासलैंड में, ये ध्यान रखना, ग्रासलैंड में जो पेड़ होते हैं वो घासों, जो घास होती है उनको रिप्लेस नहीं करते Ecological Succession में। क्यों, उसका कारण क्या है? 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था ये, ठीक है, उसका कारण क्या है? हाँ, इसका कारण क्या है? तो देखो ग्रासलैंड कम्युनिटी जो बेसिकली होती है, इसको पहले आपको समझना पड़ेगा। ग्रासलैंड जो कम्युनिटी होती है, मतलब जो ग्रासलैंड इकोसिस्टम होता है, उसमें क्या होता है, जैसे बहुत सारी घास होती है। अब ये घास क्या करती है, ये घास बेसिकली ग्रासलैंड जो इकोसिस्टम होगा उसमें आपको दो सीजन मिलेंगे। एक वेट सीजन होता है जो काफी कम समय का होगा और एक ड्राई सीजन होगा। स्पेशली अगर हम ट्रॉपिकल ग्रासलैंड की बात करें तो उसमें हमको ज्यादा ये फीचर देखने को मिलेगा। तो वेट सीजन में इसको मॉइस्चर मिलता रहता है, ह्यूमिडिटी मिलती रहती है, तो ये घास हरी भरी दिखती रहती है। लेकिन जैसे ड्राई सीजन आता है तो ये सूख जाती है और सूख करके वापस से बायोलॉजिकल एक्टिविटी के द्वारा ये आप डिकम्पोज हो जाती है, मिट्टी में कन्वर्ट हो जाती है। वापस से, वापस से फिर से सक्सेशन होता है, फिर से नई घास निकलती है। तो घास की जगह घास ही निकल रही है, आप ये देखेंगे। तो यहां पर पाइनियर से लेकर के क्लाइमैक्स कम्युनिटी जो है वो भी ग्रास ही है।
इवन क्लाइमेक्स कम्युनिटी जो है वो भी ग्रास है, और वापस से जो निकलेगा, जो पायनियर कम्युनिटी बन के निकलेगी वो भी ग्रास है। तो ग्रास ही पायनियर कम्युनिटी है और ग्रास ही क्लाइमेक्स कम्युनिटी है। ऐसा नहीं कि सूखने के बाद जो घास मरेगी तो उसकी जगह पर पेड़ आ जाएंगे, नहीं, ग्रास की जगह ग्रास ही आएगी। तो वापस जब क्लाइमेक्स कम्युनिटी ये खत्म होगी तो वापस से ग्रास आ जाएगी। इसका मतलब है इसमें लिमिटिंग फैक्टर क्या काम कर रहा है। अब प्रश्न में आ जाओ वापस से, कह रहा है इसमें किस वजह से हो रहा है ऐसा, ये बताना है आपको। तो इंसेक्ट्स एंड फंजाई की वजह से ऐसा हो रहा है, कीड़े और फंजाई की वजह से ऐसा हो रहा है, नहीं। Limited sunlight and paucity of nutrients, ऐसा भी नहीं, क्योंकि लिमिटेड सनलाइट तो नहीं है, ग्रासलैंड्स में आपको सनलाइट मिल जाएगी। और पॉसिटी ऑफ न्यूट्रिएंट, ये तो न्यूट्रिएंट्स तो चलो एक अलग केस है। इसके बाद फिर वाटर लिमिट्स एंड फायर, ये सुटेबल केस है। क्यों? क्योंकि हमने आपको पहले ही बताया कि ग्रासलैंड जनरली वहां डेवलप होंगे जहां पर इतना ज्यादा पानी नहीं है कि वो किसी फॉरेस्ट को सपोर्ट कर पाए, कि कोई नया फॉरेस्ट डेवलप हो पाए वहां पर, ना ही इतना कम ह्यूमिडिटी है, इतना कम पानी है कि वहां डेजर्ट एरिया बन जाए। तो ग्रासलैंड बेसिकली डेजर्ट और फॉरेस्ट के बीच की कड़ी होते हैं। तो यहां लिमिटिंग फैक्टर क्या है? वाटर लिमिट्स और फायर। फायर का मतलब है कि अगर घास में फायर, ग्रासलैंड में फायर लग गई तो फायर, जैसे हमने बताया अभी आपको, ग्रासलैंड अगर है इसमें मान लो आग भी लग जाती है, तो आग लग के राख बन गई और राख बन के वापस से निकलेगा तो घास ही ना, तो क्लाइमेक्स कम्युनिटी भी ग्रास हो गई और जो पायनियर कम्युनिटी होगी वो भी ग्रास हो गई, पेड़ नहीं हुए, ठीक है, क्योंकि ग्रासलैंड में वाटर लिमिटिंग फैक्टर है, जब तक वो मॉइस्चर कंटेंट नहीं बढ़ेगा तब तक वो पेड़ों का डेवलपमेंट नहीं होगा। तो ये प्रश्न भी सिंपल था, इस तरह से था, इसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं, इसमें भी सी ऑप्शन सही है। तो इस तरह से प्रश्न यूपीएससी पूछती है, कॉन्सेप्चुअल बेसिस पर प्रश्न ज्यादा पूछे जाते हैं खासकर यूपीएससी में। तो I hope ये क्लास में आपको Ecological Succession, इनसे संबंधित कारण और इनके टाइप्स ये समझ में आए होंगे, ठीक है। तो हमारी आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट क्लास में environment ecology से संबंधित एक और इंटरेस्टिंग और नए टॉपिक को लेकर के। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।